नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं मासिक भविष्यवाणी धनु, मकर, कुंभ और मीन राशि। बात करेंगे दिसंबर 2021 की। वर्ष का अंतिम महीना आपके लिए हर क्षेत्र में क्या कुछ सौगात लेकर के आया है, ग्रहों के चेंजेस क्या आपके जीवन में बदलाव लाएंगे, कैसे इसकी तैयारी करें और दिसंबर को शुभ करने के लिए क्या प्रयोग करें। मित्रों, जानकारी एक विशेष ये दे देता हूं कि राशिफल वाले कार्यक्रम में आप देखते हैं कि नहीं देखते होंगे तो पता होगा, नहीं देखते हैं तो जान लीजिए, एस्ट्रो क्विज करके एक हमने शो शुरू किया है जिसमें हर रोज हम बताते हैं एक विशेष उपाय आपके लिए, और यह उपाय अगर आप जान लेते हैं तो आपके लिए बहुत सारे रास्ते खुलते हैं। हर रोज देखा करिए इस खास प्रयोग को हमारे साथ ज्योतिष दिशा में। आइए अब धनु राशि वालों के लिए दिसंबर महीने के बारे में बताते हैं। पहले जान लेते हैं कि दिसंबर महीने का गोचर क्या है। तो दिसंबर महीने में सूर्य बुध केतु वृश्चिक राशि में रहेंगे जब 1 दिसंबर को सूर्योदय होगा। शुक्र धनु राशि में, शनि और प्लूटो मकर राशि में, बृहस्पति और नेपच्यून कुंभ राशि में, यूरेनस मेष में, राहु वृष राशि में, चंद्रमा कन्या राशि में और मंगल तुला राशि में सुशोभित होंगे। ये ग्रह जिसे हम गोचर कहते हैं निर्धारित करते हैं कि पूरा महीना बीतेगा कैसा। धनु राशि शिक्षा, पढ़ाई के लिए किए गए विचार सफल हो जाएंगे। दिनांक 5, 8, 16, 22, 29 तारीख बड़े डिसीजन वाले हैं। व्यापार धनु दिसंबर 2021, बिजनेस में जो रिस्क लेने की क्षमता आपकी है वो बढ़ती जाएगी। व्यापार बहुत अच्छा चलेगा, शुभता जरूर मिलेगी, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर धनु राशि, प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए रास्ते खुल तो रहे हैं। चंद्रमा बैठा हुआ है आपके टेंथ हाउस में 1 दिसंबर को, तो थोड़ा चलायमान होगा प्राइवेट सेक्टर। यात्राओं पर भेजे जा सकते हैं, कहीं कुछ विशेष आयोजन में सम्मिलित हो सकते हैं, बेहतर जाएगा। सरकारी क्षेत्र ये तनाव वाला है, यहाँ मुश्किलें आएंगी। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ निर्णय आपके अगेंस्ट जाएगा। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, अनुकूलता है, परेशानियों का हल निकलेगा, निवारण होगा। 5, 16, 26, 29, 30 और 31। लव लाइफ की स्थिति में असमंजस की स्थिति रहेगी, बहुत अच्छी नहीं है, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। स्वास्थ्य बेहतर रहेगा, दवाइयों का सेवन समय पे करेंगे, सूट करेंगी दवाइयाँ, अच्छा महसूस करेंगे। मकर राशि दिसंबर 2021 शिक्षा, पढ़ाई के लिए जो विचार आपके थे वो इम्प्लीमेंट कर सकते हैं।
पंचम से पंचम कन्या राशि का चंद्रमा इस माह को आपके लिए फेवरेबल कर रहा है। व्यापार के लिए उठापटक है, तनाव होगा, बिजनेस में रिस्क लेंगे तो मुश्किलें आएंगी। 16 से 22 के बीच में पार्टनरशिप प्रभावित हो रही है मकर राशि की। प्राइवेट सेक्टर प्रमोशन है और सबसे बड़ी चीज, मन चाहे जगह पर जाएंगे और धन भी बढ़ेगा। 17 से लेके 26 आपके लिए अनुकूल है। सरकारी क्षेत्र कुछ उलझन दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में रिस्क नहीं लेना है। यहाँ पर मित्रों की वजह से कुछ परेशानियां आएंगी, उलझनें आएंगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ बहुत अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे और सकारात्मक ऊर्जा के साथ बढ़ेंगे। लव लाइफ आपके लिए मुश्किल पैदा करेगा। मकर राशि दिसंबर 2021, सोच भी नहीं पाएंगे और कुछ घटनाएं घट जाएंगी क्योंकि शुक्र अग्नि तत्व में आ गया है, पंचमेश, ध्यान देना होगा। स्वास्थ्य के मामले में उदर रोग, आंख, सांस की दिक्कत और स्किन प्रॉब्लम। कुंभ राशि दिसंबर 2021, शिक्षा, पढ़ाई के लिए नई जगह एडमिशन 5 से 10 के बीच में बेहतरीन समय है। कुछ ओकेजनल कोर्सेज के लिए भी एडमिशन करवा सकते हैं। एजुकेशन ऋण के लिए प्रयास कर सकते हैं। व्यापार, कुंभ राशि, रिस्क लेना भारी पड़ेगा, टफ सिचुएशन आ सकता है, मत रिस्क लीजिए, स्पेशली 11, 16 और 22। प्राइवेट सेक्टर प्रमोशन है, वाहन का सुख है, 12 से 14 के बीच में मानसिक मजबूती मिलेगी और आप आगे बढ़ेंगे। सरकारी क्षेत्र बहुत सकारात्मक है, वाहन सुख भी देगा। दाम्पत्य जीवन में कुछ कष्ट है, तनाव मिलेगा, पत्नी के विचार नहीं मिलेंगे, पति कहीं अन्यत्र संलिप्त पाया जाएगा। दिनांक 14, 22, 28। लव लाइफ, यहाँ मामला आपके हाथ में है, जैसा सोचेंगे वैसा रिजल्ट मिलेगा, कोई नया भी जीवन में आ सकता है। स्वास्थ्य के मामले में बदहजमी, पेट की दिक्कत, डाइजेशन, शुगर और किडनी की समस्या हो सकती है। अंतिम राशि मीन दिसंबर 2021 बात करें तो आपके पंचम भाव के स्वामी चंद्रमा कर्क में आए, कन्या में आए हैं 1 दिसंबर को। ऊहापोह की स्थिति रहेगी, पढ़ाई में 50-50 का परफॉर्मेंस दिखाई देगा, बहुत अच्छा नहीं, बहुत बुरा नहीं।
व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस की स्थिति बहुत बेहतर है। व्यापार में फैसले आपके अनुसार रहेंगे और अनुकूल रहेंगे, स्पेशली 10 से 20 के बीच में। करिए प्रयास। प्राइवेट सेक्टर के लिए तनाव कोई आपका अपना सगा संबंधी देगा। नौकरी क्या कर रहे हो, ठीक नहीं है, बदल दो, मतलब आपके अपने पिंच करेंगे, आप बहुत सफोकेटेड फील करेंगे। सरकारी क्षेत्र आउट ऑफ टर्न प्रमोशन है। 4, 9, 26, 30। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा नहीं है, विवाद चल के आएंगे, करें क्या करें कैसे करें, ऐसी तरह से। लव लाइफ बहुत अच्छा है, शादी की चर्चा कर सकते हैं, पूरा महीना स्मूथ रहेगा, नए प्रपोजल भी आ सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में पेट, किडनी और आँख की समस्या रहेगी आपको। धनु, मकर, कुंभ, मीन के लिए प्रयोग क्या रहेगा बताते हैं। हर रोज नहा करके सुबह दाहिनी हथेली पर अपने गुलाब जल लेकर अपने ऊपर छिड़क लीजिए, कपड़ा पहनने से पहले। डेली करना है 31 दिसंबर तक। शुक्र चंद्र सम्यक रूप से परिणाम सफलता का देंगे। बहुत शुक्रिया आपका। पूरे दिसंबर कभी भी हमसे कहीं भी मिलते हैं, 50% फीस में डिस्काउंट मिलता है। Thank you so much. नमस्कार, श्री राधे।